यहां जब आपको घर से बाहर जाने का चांस ना मिले या फिर किसी इंस्टीूट में किसी आफिस में या दोस्तों के साथ या फिर किसी जैपनीज के साथ बात करनेगा टाइम ना मिले तो घर बैठे बैठे किस तरह से हम अपने existing Japanese skills को और polish करके थोड़ा सा काईवा की practice कर सकते हैं इस वीडियो में हम यही सीखने वाले हैं Welcome to New Hongo Max, मेरा नाम हरवीच चले शुरू करते हैं जैसे कि for example मैंने आपको पिछले वीडियो में सिखाया था कि कुछ expressions हैं Japanese के जो की advanced level के होते हैं मेरे और भी वीडियो के अंदर मैंने काफी कोशिश करी आपको advanced expressions ठिखाने की साथ की साथ उनको सीखा कैसे जाए याद कैसे किया जाए तो चलिए देखते हैं आज हम काईवा को अपने skills को किस तरह से brush कर सकते हैं किस तरह से polish कर सकते हैं सबसे पहले हमें इन तीन चीजों को follow करना है सबसे पहले actionable sentences दूसरी बात है repetition and mirroring तीसरी बात है create your own story तो चलिए देखते हैं कि करके इनका मतलब क्या है देखें सबसे पहले आता है actionable sentences above your level above your level का मतलब है कि आपने जितना भी सीखा हुआ है चाहे वो N5 है चाहे वो N4 है basic sentences है या intermediate sentences है उनकी ही practice और उनको थोड़ा थोड़ा advance बना के फिर उनकी practice सारे वीडियो का यही एक summary है तो सबसे पहले जैसे कि आप जानते हैं मैंने हमेशा से बताया कि sentences ही आपको सबसे ज़्यादा practice कराते हैं चाहे आप कितनी भी grammar याद कर लें vocabulary याद कर लें जब तक आप उनके sentences नहीं बोलेंगे जब तक आप उनको एक meaningful sentence में convert करके practice नहीं करेंगे तो उनका कोई भी फायदा नहीं है तो सबसे important point आता है sentences की practice यह क्या है मैं आपको आगे आने वाले section में जो की है repetition and mirroring इसमें समझाता हूँ देखे mirroring और repetition इससे लोग समझते हैं कि मुझे mirror के आगे खड़ा होके उन sentences को बोलना है काफी students बोलते हैं आपस में यह सब बात है लेकिन यह actually में यह नहीं है इसका मतलब क्या है इसका मतलब है कि आपको इन sentences को meaningfully अपने दिमाग में घुमा के चाहे mirror हो या ना हो चाहे आप उसको पढ़के बोलने लेकिन आपको उसके बाद उसको किसी से मैं कह रहा हूँ यह बात या फिर यह बात मुझे सच में feel हो रही है जैसे हम हिंदी बोलते हैं और हमें उसका meaning दिमाग में चलता है हम उसको किसी को कुछ कहना चाते हैं और उस बात को implement करवाना चाते हैं similarly आपको उन sentences को जब आपकी practice कातम हो जाए तो meaningfully किसी को convey करना है चाहे वो कोई भी हो चाहे वो दिवार है आप इसको repeat करें जादा से जादा और इन sentences का collection बड़ा important है जो कि हमारा third point आता है create your own story यानि कि आपको अपनी खुद की story बनाने देखे जैसे nihongomax.com पे इस तरह हैं कि आप sentences को follow करके reference ले सकते हैं इसमें आपको अपनी खुद की story बनाना जैसे मेरा एक दिन या फिर मेरा office का दिन इस तरह का एक paragraph create करके उसकी practice करना बहुत बहुत effective रहता है बहुत beneficial रहता है काईवा के अंदर आपको सोचना नहीं पड़ता कि content पहले मैं बनाओ उसको translate करूँ और फिर बोलूँ काईवा एक ऐसी चीज़ है जो कि आपको naturally अंदर से निकलनी चाहिए और उसके लिए आपको practice होनी चाहिए content चाहे जो भी है आप थोड़ा बहुत उसको manage कर सकते हैं assemble करके तो all the best इन सब techniques को follow करके अपनी books को existing books को ही revise करिए और आपकी काईवा इसमें सारी बात मेहनत की discipline के और time लगाने की है आपकी काईवा एक महीने में या 15 दिन में ही आप चाहें तो बोलने लग सकते हैं all the best